वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
दोस्तों नमस्कार, मैं आचार्य राजेश चित्रकूटी आज आपको रक्षाबंधन पर्व के बारे में बताने जा रहा हूं। रक्षाबंधन का पर्व प्रत्येक वर्ष श्रावण मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है, जो है इस वर्ष यानी सन दो हज़ार बीस में तीन अगस्त को पड़ रहा है। रक्षाबंधन पर्व में भद्रा का विशेष महत्व है। भद्रा काल में कभी भी रक्षाबंधन नहीं करना चाहिए। ये तीन भद्रा काल तीन अगस्त को सुबह नौ बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। अतः बहनों को चाहिए कि तीन अगस्त को सुबह नौ बज के उनतीस मिनट के बाद ही अपने भाइयों को राखी बांधें। रक्षाबंधन में राखी बांधने से पहले सबसे पहले प्रातःकाल उठ कर के स्नान करना चाहिए। उसके बाद देवताओं और पितरों का तर्पण करना चाहिए। उनको धूप, दीप, चंदन, अक्षत और नारियल वगैरह उनको चढ़ा करके उनकी पूजा करनी चाहिए। उसके बाद भाई को राखी बांधनी चाहिए। सबसे पहले भगवान को राखी चढ़ानी चाहिए, उसके बाद भाई को राखी बांधनी चाहिए। राखी बांधने से पहले बहनें अपने भाई को हाथ में एक रुमाल है और एक नारियल है और कुछ दक्षिणा हाथ में रख करके तिलक लगा करके रक्षाबंधन करें। उसके बाद मिष्ठान खिलाएं। जब बहनें राखी बांध लें तो उसके बाद भाई भेंट स्वरूप बहनों को कुछ भी दे सकते हैं। इसका शास्त्रों में बहुत बड़ा वर्णन है, बहुत बड़ा इसका बहुत इसकी कहानियाँ भी हैं। तो एक बार युधिष्ठिर जी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि ऐसा कोई विधान बताइए जिसकी जिसके करने से व्यक्ति भूत, प्रेत, पिशाच और शत्रुओं के भय से मुक्त रहे, मुक्त हो मुक्त हो जाए। तो भगवान श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा कि रक्षाबंधन का जो विधान है, इससे इसको करने से जो व्यक्ति इसको करता है वो एक वर्ष के लिए इस सब इन सब चीज़ों से मुक्त हो जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने उनको एक कहानी भी सुनाई कि बहुत पहले, कई साल पहले, कई सौ साल पहले राक्षसों और देवताओं के बीच संग्राम हुआ, जिसमें राक्षस देवताओं से जीत गए और देवता काफ़ी प्रताड़ित भी हुए। तो जो जो देवताओं के राजा इंद्र हैं वो अपने यानी देवताओं के गुरु बृहस्पति के पास गए। बृहस्पति बृहस्पति देव जी ने उनको रक्षाबंधन विधान को बताया। तो इंद्र की पत्नी इंद्राणी ने ब्राह्मण को बुला बुला करके और रक्षाबंधन का विधान करा करके और इंद्रदेव को रक्षाबंधन का सूत्र बंधवाया, जिसके बाद वो युद्ध करने गए और उनको विजय प्राप्त हुई, उनको दोबारा इंद्रासन प्राप्त हुआ। तो दोस्तों, ये रहा रक्षाबंधन का समय, विधान और कहानी। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।